हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ कि आप अपने लंबे बालों में और अपने बालों को इस तरीके से ऑयलिंग और कोम करें जिससे कि आपके बाल कम झड़ें, है ना। तो आप यहाँ पर बालों की थिकनेस देख सकते हैं। मैंने अपने बालों में हेयर पैक लगाया हुआ था और हेयर पैक लगाने के बाद से मैं यहाँ पर अपने बालों में सबसे पहले करूँगी कोम, ठीक है। तो हेयर पैक मैंने लगाया हुआ था, वो वॉश कर लिया था और ये वीडियो जो है हमारी मंगलवार की है, मीन्स कि आज की है। और आप देख सकते हैं जो साइड से मेरे बाल उड़े थे वो सारे हमारे आ चुके हैं, ठीक है। अभी हमें सबसे पहले पतले तीत की कोम लेनी है और उससे हमें अपने बालों में अच्छी तरीके से कोम करना है जिससे ब्लड का सर्कुलेशन बढ़े और अच्छी तरीके से ब्लड चलना शुरू हो जाए। और आप जब अपने बालों में कंघी करते हैं पतली तीत की कोम से पूरे बालों में, तो आपकी जो स्कैल्प होता है, स्कैल्प में जो नसें जो आपकी बंद हो जाती है, जो पोर्स बंद हो जाते हैं, वो खुलना शुरू हो जाते हैं। तो आपने कई बार देखा होगा कि कहीं कहीं पे हमारे बालों की थिकनेस काफ़ी हो जाती है और हमारे कहीं कहीं बाल बहुत हल्के रहते हैं। तो ये सारा कुछ डिपेंड करता है आपके बालों के पोर्स के ऊपर और आपके बालों जो आपकी स्कैल्प होती है उसका जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो कैसा है, है ना। अगर सर्कुलेशन अच्छा है ब्लड का तो बहुत अच्छे तरीके से आपके बालों की ग्रोथ होती है और ब्लड का सर्कुलेशन अच्छा नहीं है तो बालों की जो ग्रोथ होती है वो इतनी अच्छी नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप पतले तीत की कोम लेंगे, उससे आप अच्छी तरीके से अपने बालों में कोम करेंगे, ठीक है। कोम करने के बाद से आप अपने बालों में पार्टीशन कर लेंगे और पार्टीशन करने के बाद से हम अपने बालों में दो पार्टीशन में अपने बालों को डिवाइड कर लेंगे, जैसे मैं कर रही हूँ यहाँ पर। और आप देख सकते हो मेरे बाल बिना किसी ट्रीटमेंट के ही इतने स्मूथ, इतने सिल्की और इतने स्ट्रेट हैं, ठीक है ना। अगर आप अच्छे से केयर करते हो तो रिजल्ट्स आपको अच्छे मिलते हैं। सो गाइज़, यहाँ पर मैं अब यहाँ पर आप लोग के साथ में जो यहाँ पर पूरे अच्छी तरीके से बालों को कोम करने का जो तरीका है वो बता रही हूँ। तो आप लोग को हमेशा याद रखना है कि अपने स्कैल्प में आपको जो कॉम्बिंग करनी है, क्योंकि मेरे बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर हैं, बहुत सारे ऐसे फॉलोअर्स हैं जो मुझे फॉलो कर रहे हैं और उनको रिजल्ट्स मिल रहे हैं, बट कुछ कुछ चीज़ें जो हैं उनसे मिस्टेक हो जाती हैं, है ना। अगर मैं ठीक कह रही हूँ तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मैं कितना सही कह रही हूँ। दूसरी चीज़ ये कि अगर आप लोग अपने बालों में कोम कर रहे हैं तो आप यहाँ पर जो कोम का यूज़ कर रहे हैं उसका बिल्कुल चयन अच्छे से करें। तो यहाँ पर हमें पतले तीत की कोम का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है अपनी लेंथ में, ठीक है। तो यहाँ पर हमें मोटी तीत की कोम लेनी है और उसको लेंथ में लगाना है और अच्छी तरीके से इसमें हमें जो इसके टेंगल्स हैं, जो भी बालों में फंस गया है या बाल फंस गए हैं, उसको अच्छे तरीके से रिमूव करना है, डिटेंगल कर लेना है। यहाँ पर मैंने कोई भी स्प्रे का यूज़ नहीं किया है कि अपने बालों को डिटेंगल करने के लिए मैं यहाँ पर कोई सीरम यूज़ कर रही हूँ, नहीं। मैंने सिंपली अपनी मोटे तीत की कोम ली है और उससे अपने बालों को पकड़ करके, जिससे जड़ों पे भी जोर ना पड़े और अच्छी तरीके से हम डिटेंगल कर लेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट टाइम का जो हमारा वन साइड का हेयर फॉल है वो इतना सा है, ठीक है। और जो सेकेंड टाइम का हेयर फॉल है वो भी देख लेते हैं। इस तरीके से अगर आप अपने बालों की कॉम्बिंग करते हैं और अपने बालों में आप ध्यान रखते हैं या ऑयलिंग करते हैं तो आपको रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलते हैं। मैं हमेशा ऑयलिंग, जब भी मेरे बाल जब से ज़्यादा लंबे हो गए हैं, मैं तब से क्या करती हूँ कि मैं अपने बालों में दो पार्टीशन करने के बाद से फिर अपने बालों में ऑयलिंग करती हूँ, ठीक है। तो क्या होता है कि आप फर्स्ट अपना ऑयलिंग कर लीजिए पार्ट में और सेकेंड पार्ट में, उसके बाद से जो आपकी स्कैल्प वाला जो पोर्स रह जाता है उसमें आप कर लीजिए, ठीक है।
सो गाइज़ यहाँ पर मैंने अपना जो फर्स्ट वाला था पार्ट उसको अच्छे से कॉम कर लिया है और जो हमारा सेकंड पार्टीशन था उसको भी हमने अच्छे से कॉम कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत ही थोड़ा सा हेयर फॉल हुआ है। जब आप मेहनत करते हैं तो आपको रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे मिलते हैं और मेहनत जो करता है उसको ही रिजल्ट मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने चार दिन मेहनत करी उसके बाद आप दो महीने के लिए सो गए या फिर तीन महीने के लिए सो गए, नहीं। मेहनत करिए, आपको सुबह में आलस आएगी, ठीक है, आपको सुबह में आलस आएगी, आपको दिन में आलस आएगी, बट आपको क्या करना है, उस आलस को छोड़ना है। आलस से जो होता है वो हमें नींद लाने के लिए परेशान करता है, हमें हमारे मकसद से दूर करता है, ठीक है, हमें अपने मुकाम पर, हमें मकसद तक पहुंचने नहीं देता है, ठीक है। कहते हैं ना कि बुराइयां हैं तो अच्छाइयाँ भी हैं, तो उसी तरीके से आपको अपने अंदर अच्छाइयाँ लेकर आना है। हो सके तो सुबह में आप पाँच बजे उठना शुरू करें और आप अपने अंदर खुद भी चेंजेस देखना शुरू कर देंगे। पाँच बजे उठकर बीस बीस मिनट आप अपने लिए एक तो ध्यान का लगाइए, 20 मिनट आप गायत्री मंत्र का जप करिए, 20 मिनट आप अपना योग करिए और 20 मिनट में आप अपने काम के बारे में सोचिए कि आपको क्या करना है और आप क्या मकसद लेके चल रहे हो, क्या आपका एम है, ठीक है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि दीदी हम पाँच बजे नहीं उठ सकते हैं। ये चीज़ें मैं यहाँ पर आप लोग के लिए इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है, एक्सट्रीम लेवल पर हो रहा है। वो इसलिए हो रहा है कि आप अच्छे से काम नहीं कर रहे हो, दो दिन करते हो, चार दिन सो जाते हो, फिर बहुत अगर अंदर जुनून आया फिर आप दो दिन करोगे फिर सो जाओगे, तो इस तरीके से कुछ नहीं हो सकता। बालों को अगर घना मोटा लंबा बनाना है, स्किन अच्छी रखनी है, तो आपको सुबह में उठने का एक निश्चित समय आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा और उस टाइम में आप उठना शुरू करिए। और डेली, ऐसा नहीं है कि संडे आया तो भाई यार संडे आया तो हम आराम से उठेंगे, नहीं, आराम से आप लोग अपना एक फिक्स टाइम बताइए, है ना, और उसके बाद से उसमें उठिए। बहुत सारे लोग कहते हैं कि दीदी हम सुबह नहीं उठ पाते, तो सुबह नहीं उठने का जो रीज़न है वो मैं आप लोग के साथ में शेयर ज़रूर करूँगी। और एक मिनट में ही आप लोग सुबह आपकी पाँच बजे नींद खुल जाएगी। एक बहुत ही बढ़िया आप लोग को तरीका बताऊंगी जिससे कि बिना अलार्म के आप पाँच बजे उठ जाओगे, है ना। ये मेरा गारंटी है। ये मैं अपना जब मैं एग्ज़ाम देती थी, जब मैं हाई स्कूल में थी और इंटर में थी और जब मैं ग्रेजुएशन कर रही थी और जब मैं एमए कर रही थी, ठीक है ना, तब मैंने ये सारी चीज़ें फॉलो करी थी और मैं फॉलो करी थी अपने दिमाग से, मैंने ये सारी चीज़ें करी थी, है ना। और यार सच में गाइस इतना अच्छा ये बिल्कुल मतलब तरीका इतना अच्छा था ना कि मैं बिल्कुल राइट, अगर मुझे तीन बजे उठना है तो मैं तीन बजे उठ जाती थी। बट हाँ, शाम को रात में जब मैं खाना खाती थी, मैं नौ बजे तक खाना खाकर और साढ़े नौ तक अपने बेड पे आ जाती थी सोने के लिए। और पाँच बजे आप उठना शुरू करिए, आप अपने अंदर खुद ही चेंजेस देखना शुरू कर देंगे, आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट्स मिलना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। वेट लॉस भी हो जाएगा आपका, हेयर फॉल भी कंट्रोल हो जाएगा, स्किन भी बहुत अच्छी हो जाएगी और आप अपने काम को अच्छी तरीके से कर पाएंगे। Bye, love you, take care, अपना ख्याल रखिएगा।